आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। महाराष्ट्र में पवार-ठाकरे और कांग्रेस को झटका, बंगाल में ममता का जलवा। नहीं बढ़ेंगी आप लोगों की ईएमआई, आरबीआई ने लगातार सातवीं बार रेपो रेट में नहीं किया कोई बदलाव। इजराइल ने हमास की संघर्ष विराम की शर्तों को ठुकराया, कहा हम जीत रहे हैं। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। महाराष्ट्र में पवार-ठाकरे और कांग्रेस को झटका, बंगाल में ममता का जलवा। लोकसभा चुनाव में पहले महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल दोनों राज्यों की नब्बे लोकसभा सीटों पर एक सर्वे आया है। सर्वे के मुताबिक इन दोनों राज्यों में बीजेपी गठबंधन वाली एनडीए बम्पर चौपन सीटें जीत सकती है। महाराष्ट्र में शरद पवार और उद्धव ठाकरे की जोड़ी को तगड़ा झटका लग सकता है। यहाँ मोदी मैजिक के आसार है। वहीं पश्चिम बंगाल की बात करें तो यहाँ ममता बनर्जी मोदी लहर पर भारी पड़ती दिख रही है। ममता बनर्जी पहले ही घोषणा कर चुकी है कि प्रदेश में वो अकेले ही चुनाव लड़ेगी। ये इंडिया गठबंधन का बहुत बुरा हाल हो सकता है। पश्चिम बंगाल में 2019 के मुकाबले बीजेपी को थोड़ा नुकसान झेलना पड़ सकता है। सर्वे पर एक नजर डालते हैं। सर्वे के मुताबिक पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी प्रदेश की बयानवे लोकसभा सीटों से 26 सीट पर जीत हासिल कर सकती है, जबकि बीजेपी के खाते में 15 सीट जीत सकती है। वहीं इंडिया गठबंधन के खाते में एक सीट आ सकती है, वहीं अन्य के पास कोई सीट आई आती नहीं दिख रही है। 2019 में पश्चिम बंगाल में बीजेपी को 18 सीट मिली थी, जबकि ममता के खाते में 22 सीटें आई। बता दें कि ममता बनर्जी पहले ही पश्चिम बंगाल के लिए घोषणा कर चुकी है कि वह प्रदेश की सभी लोकसभा सीटों पर अकेले ही चुनाव लड़ेगी। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। नहीं बढ़ेगी आपकी लोन की ईएमआई, आरबीआई ने लगातार सातवीं बार रेपो रेट में नहीं किया कोई बदलाव। भारतीय रिजर्व बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग के नतीजे का ऐलान हो गया है। रिजर्व बैंक के गवर्नर शशिकांत दास बैठक के लिए गए फैसलों के बारे में बताते हुए कहा कि इस बार भी रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया गया है, यानी इन दौरे को 6.5% फीसदी पर स्थित रखा गया है। इसका मतलब है कि आपकी ईएमआई में कोई बदलाव नहीं होने वाला है।
बैठक में मौजूद छह में से पांच सदस्य रेपो रेट को यथावत रखने के पेश में है। रेपो रेट वह दर है जिस पर किसी देश का, का केंद्रीय बैंक धन की किसी भी कमी की स्थिति में वाणिज्यिक बैंकों को पैसे उधार देता है। रेपो रेट का उपयोग मौद्रिक अधिकारियों द्वारा इंस्पेक्शन को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। वास्तव में रेपो रेट का असर आम लोगों द्वारा बैंकों से गए लोन की ईएमआई पर देखने को मिलता है। अगर रेपो रेट में कटौती होती है तो आम लोगों की होम कार लोन में ईएमआई घट जाती है और अगर रेपो रेट में इजाफा होता है तो कार और होम लोन की कीमतों में बढ़ोतरी हो जाती है। शशिकांत दास ने आगे कहा कि बीते एक साल भारतीय करेंसी में स्थिरता कायम है और ये आगे भी कायम रहेगी। उन्होंने कहा कि सप्लाई चेन से संबंधित नए झटकों पर सतर्क रहने की जरूरत है। इस वर्ष Headline मुद्रास्फीति काफी आर्थिकता के साथ ऊंची बनी हुई है और अभी तक चार परसेंट का लक्ष्य हासिल नहीं हुआ है। हालांकि वैश्विक स्तर पर अनिश्चितता के बीच देश की अर्थव्यवस्था मजबूती दिखा रही है। उन्होंने कहा कि देश की कहीं इकोनॉमिकल ग्रोथ तेज हो रही है और यह ज्यादातर पूर्वानुमानों से आगे है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। इजराइल ने हमास की संघर्ष विराम की शर्तों को ठुकराया, कहा हम जीत रहे हैं। इजराइल और हमास के बीच चल रही लड़ाई का अभी कोई अंत होता नजर आ, नहीं आ रहा है। इजराइल हमास की पूरी तरह से खात्मे में मूड में है। इस बीच खबर यह है कि इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने संघर्ष विराम और बंधकों को छोड़ने जुड़े समझौते के लिए हमास की शर्तों को खारिज कर दिया है। नेतन्याहू ने हमास की शर्तों को भ्रामक बताया और कहा कि गाजा पर हमास के नियंत्रण को समाप्त करने तक युद्ध जारी रहेगा। उन्होंने पूर्व विजय प्राप्त होने तक हमास के खिलाफ युद्ध लड़ने का संकल्प जताया। नेतन्याहू ने यह एक संवाददाता सम्मेलन में कहा कि हमास की भ्रामक मांगों के सामने आत्मसमर्पण करने से बंधकों को मुक्त नहीं करवाया जा सकेगा, बल्कि यह एक और नरसंहार को आमंत्रित करेगा। उन्होंने कहा कि हम पूरी तरह से जीत की ओर बढ़ रहे हैं। बता दें कि पिछले पाँच महीनों से जारी इजराइल हमास संघर्ष में हमास ने पिछले हफ्ते कतर, मिस्र और अमेरिका को नया संघर्ष विराम प्लान भेजा था। इसमें से हमास ने तीन चरणों में कुल 135 दिन के संघर्ष विराम की मांग की थी। सीजफायर के हर चरण में 45 दिन युद्ध बंद रखने की बात कही गई थी। संघर्ष विराम के दौरान इजराइल अपनी कैद से हमास सहित अन्य लोगों को छोड़ेगा। इसके बाद हमास सभी बंधकों को रिहा करेगा। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। आप इसे इंस्टा, हाई क्विक, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त तो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।